अगर आप इस भ्यंकर गर्मे से बचना चाहते हैं तो कोला सोडा सबको बोलिए बैबाय और बनाईए कच्चे आम का खटा मिठा महानी विच इस यमी साइड डिश क्रॉम हिमाचल एटन विद राइस इन फोटी यह कच्चे आम सिर्फ खाने में इस वात नहीं होते बल्कि से अधियत का भी खजाना है और आपको गर्मे में यू से बचाते हैं तो चलिए महानी बनाना शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर दीचे वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और अभी त्षे भी कर दीचेएंका आणी बножनाने के लिए मैंने यां 2D कच्चे आम लिए जिने मैंने अच्छे से दholीया है हमने प्रेशर कूख में शूतार कर दो कि प्रेशर के लाएक से लगा च्टे से श्टीक कर लूगे कूकर से स्टीम निकल गई है अब आम को चेक कर लेते हैं आम अच्छे से पग गए हैं अब इन आम को एक बाउल में निकाल कर उसमें खंडा पानी डाल देंगे अब हम आम में से उसका च्छीका निकाल कर अच्छे से जो आम का गुद्धा होता है जिसे हम पल्क पोलते हैं वो निकाल देंगे ध्यान में हम बुद्लियों को भी नहीं फिंकेंगे उनको भी अच्छे से साफ करगी इसी पानी में डाल देंगे इसी तरह हम सारे आम से छील का हटा कर आम का गुद्धा पानी में डाल देंगे अब मैंने यहां पर हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च और एक छोटा प्याश लिया है इन सब को एक एक करके मिक्सर में डालेंगे और एक दर्दुरा सा पेस्ट बना लेंगे अब इसी मिक्सर जार में हम आम का गुद्धा पानी समें डाल लेंगे और एक बार अच्छे से चला लेंगे ताकि जितनी भी इंग्रेडियन्स है वो अच्छे से मिक्स हो जाए ध्यान ने हमने आम की गुठियों को बाउल में ही रहन दिया था अब इसी बाउल में साले मिश्रम को डाल देंगे अब डालेंगे इसमें चीनी, पाला नमक, ताली मेच का पाउडर, भूनेवे जीरे का पाउडर और अच्छे से मिक्स दर लेंगे अब गानिश कने के लिए उपर से डालेंगे थोड़ा सा बारी कटा हुआ प्याच, हरा धन्या और एंग में डालेंगे चिली फ्लेक्स सो हेर और कच्छे आम का खटा मिटा महणी इस रेडी, आप इसे ज़रूर बनाएए और इस चिल चिलाती करने में इसको पीकर थोड़ा चिल हो जाएए आप इसे as a summer drink भी ले सकते हैं या फिर खाने में plain rice और रोटी के साथ भी enjoy कर सकते हैं